हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का YouTube channel Sri Art Gallery में। दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग भारत के प्रागैतिहासिक शैलचित्रों के केंद्र मध्य प्रदेश को देखेंगे। इसकी पिछली क्लास में हम लोगों ने मध्य प्रदेश का ही प्रमुख प्रागैतिहासिक शैलचित्रों के केंद्र भीमबेटका और होशंगाबाद को कवर कर चुके हैं। ये जो श्रृंखला चल रही है आप लोगों के माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के TGT PGT visual art के एग्जाम के सिलेबस के अकॉर्डिंग ये जो चैप्टर है ये फर्स्ट लेसन स्टार्ट होता है और वहाँ से जो आप लोगों के टॉपिक का जो चैप्टर है कि भारत में प्रागैतिहासिक शैलचित्रों के केंद्र, चाहे वो मिर्जापुर का क्षेत्र हो, बांदा का क्षेत्र हो, मध्य प्रदेश के होशंगाबाद का क्षेत्र हो, भीमबेटका हो, पंचमढ़ी हो, सिंघनपुर हो, कबरा पहाड़ हो आदि तमाम प्रागैतिहासिक शैलचित्रों के टॉपिक से इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। चाहे वो यूजीसी नेट का एग्ज़ाम हो, चाहे ऑल इंडिया लेवल का कोई भी विजुअल आर्ट का एग्ज़ाम हो, वहाँ पे इन टॉपिकों से क्वेश्चन पुटअप होते हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए ये जो हमारी श्रृंखला चल रही है लगभग आज कंप्लीट होने के कगार पे है। तो जो इस चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वो लोग प्ले लिस्ट में जाकर प्रागैतिहासिक शैलचित्रों के प्रमुख केंद्रों को आप लोग वॉच कर सकते हैं और अपनी स्टडी को कंटिन्यू जारी रखें, क्योंकि विगत टाइम में आने वाले नए एग्जामों में यहाँ से क्वेश्चन बनने वाले हैं। तो आज का जो हमारा प्रमुख टॉपिक होगा वो मध्य प्रदेश के प्रागैतिहासिक शैलचित्रों का केंद्र पंचमढ़ी होगा, सिंघनपुर होगा और कबड़ा पहाड़ होगी। तो हम लोग सर्वप्रथम बात करेंगे पंचमढ़ी के क्षेत्रों के बारे में। तो आइए देखते हैं पंचमढ़ी। तो पंचमढ़ी किस राज्य में स्थित है? तो ध्यान दीजिएगा, ये वर्तमान में मध्य प्रदेश में स्थित है। इसको नोट करिएगा। जो मध्य प्रदेश की कैपिटल अर्थात जो राजधानी है उसको हम लोग कहते हैं भोपाल। और इस भोपाल से जो पंचमढ़ी की जो दूरी है, जो डिस्टेंस है, वो लगभग कितनी मानी जाती है? तो वो है लगभग 70 किलोमीटर। इसको भी याद रखिएगा। पूछ लिया जाता है कि पंचमढ़ी किस जिले या किस नगर या किस गांव के पास में भी स्थित है। तो अगर भोपाल दे या मध्य प्रदेश दे या इसके पास में स्थित जो भी और भी लोकल लोकेशन दे, तो इन सभी बातों को ध्यान रखना पड़ता है कि किसी प्रकार से भी एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप किए जा सकते हैं। तो हमारी पहली पॉइंट हुई इसके लोकेशन के ऊपर। अगर हम लोग पंचमढ़ी के दूसरी पॉइंट पर बात करें जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप किया जाता है कि पांच गुफा के नाम से किसे जाना जाता है। तो ध्यान दीजिएगा, यही जो पंचमढ़ी है इसको पांच गुफा के नाम से भी जाना जाता है। पंचमढ़ी गुफा का जो नाम है वो किसके आधार पर निर्धारित किया गया है? जैसा कि विद्वानों ने अपने उल्लेख में इस बात का साक्ष्य प्रस्तुत किया कि स्थानीय लोग ऐसा मानते हैं कि कभी प्राचीन काल में जब पांडवों का वनवास हुआ था तो उस टाइम पांडवों ने कुछ समय के लिए इस स्थान पर अपना निवास बनाया था। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो पंचमढ़ी की जो गुफा है, जहां पर हमें पांच गुफा के नाम पर ही इसका उल्लेख किया जाता है, तो यहाँ पर ये जो गुफा है यह किसी प्रकार की प्राकृतिक गुफा नहीं है। ध्यान दीजिएगा, ये प्राकृतिक गुहा नहीं है, क्योंकि ये जो पंचमढ़ी जो पांच गुफाएं यहाँ पर प्राप्त होती हैं वह चट्टानों को काट कर यहाँ पर पांच गुफाएं निर्मित की गई थी। इसी स्थान पर ऐसा माना जाता है कि पांडवों ने कुछ समय के लिए अपने आवास के रूप में इस स्थान को चुना था और इन पांच गुफाओं में हमें किसी प्रकार के कोई प्रागैतिहासिक शैलचित्रों के साक्ष्य नहीं मिलते हैं। ध्यान दीजिएगा, इन गुफाओं में हमें प्रागैतिहासिक शैलचित्रों के साक्ष्य नहीं मिलते हैं। तो आपका प्रश्न होगा कि आखिर नहीं मिलते हैं तो शैलचित्र हमें प्राप्त कहाँ से हुए? तो ध्यान दीजिएगा, ये जो पंचमढ़ी का जो क्षेत्र है वो लगभग काफी विस्तृत है, लेकिन इस क्षेत्र में जो हमें गुहाओं और शैलाश्रयों में जो हमें चित्र प्राप्त हुए थे वो लगभग इस क्षेत्र के पाँच मील की दूरी में, अर्थात लगभग दस किलोमीटर के रेंज में हमें जो गुहा और शैलाश्रय प्राप्त हुए, उन गुहाओं और शैलाश्रयों से हमें प्राचीन काल के हमें शैलचित्र दिखाई देते हैं। उसी के आधार पर इस पंचमढ़ी का जो स्थान है भारतीय चित्रकला के इतिहास में और भी महत्वपूर्ण हो जाता है और यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पुटअप होते हैं। सबसे अधिक बार क्वेश्चन ये पुटअप किया जाता है कि जो पंचमढ़ी की गुफा है इसकी खोज का श्रेय किसे दिया जाता है। ध्यान दीजिएगा, पंचमढ़ी का जो दूसरा पॉइंट है कि पंचमढ़ी गुहा की खोज का श्रेय किसे दिया जाता है, तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि पंचमढ़ी गुफा की खोज का जो श्रेय दिया जाता है वो दो लोगों को दिया जाता है, दो विद्वानों को दिया जाता है। आइए देख लेते हैं उनके बारे में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है खोज, क्योंकि जो पहला खोज का श्रेय अगर हम लोग बात करें, जो सबसे अधिक श्रेय दिया जाता है वो दिया जाता है डी एच गार्डन को दिया जाता है। ये जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनको नोट करिएगा। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा, क्योंकि इन्हीं को लेकर अक्सर हिट किया जाता है और पूछ लिया जाता है कि पंचमढ़ी गुफा की खोज का श्रेय किसे दिया जाता है। दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट खोज का श्रेय दिया जाता है वो दिया जाता है जी आर हंटर को। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनको भी नोट कीजिएगा। तो आप लोगों का ये प्रश्न होगा कि पंचमढ़ी गुफा की खोज का श्रेय जब दो लोगों को दिया जाता है तो कंफ्यूजन होगा। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, जब पंचमढ़ी गुफा की खोज का श्रेय ऑप्शन में देगा तो जी आर हंटर को देगा तो डी एच गार्डन को नहीं देगा, और अगर डी एच गार्डन को देगा तो जी आर हंटर को नहीं देगा। इसके पीछे भी महत्वपूर्ण एक राज है, उसको भी आप लोग समझ लीजिएगा। अगर पंचमढ़ी गुफा की खोज का श्रेय अगर इंपॉर्टेंट है तो डी एच गार्डन और जी आर हंटर को क्यों दिया जाता है? तो आप लोग ध्यान दीजिएगा कि जो डी एच गार्डन और जी आर हंटर में जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, इनको ध्यान दीजिएगा, जी आर हंटर को यहाँ के जो गुहा शैलचित्र हैं उनको प्रकाशन का महत्वपूर्ण तथ्य इन्होंने प्रकाशित किया था, प्रकाशित किया था। यही जी आर हंटर हैं जिन्होंने 1932 ईस्वी में Congress of the pre and proto historic sciences में यहाँ से प्राप्त होने वाले जो कुछ भी साक्ष्य थे उनका प्रकाशन करते हैं और उनको प्रकाश में लाने का सर्वप्रथम श्रेय जो है वो जी आर हंटर को है। इसीलिए इनको महत्वपूर्ण इसलिए माना जाता है क्योंकि प्रकाशन का प्रथम श्रेय जो है वो जी आर हंटर को दिया जाता है, क्योंकि इन्होंने ही 1932 ईस्वी में यहाँ से जो भी साक्ष्य प्राप्त हुए थे उनका प्रकाशन करते हैं। उसको प्रकाशित कहाँ पे करते हैं, तो मैंने जैसे कहा कि Congress of the pre and proto historic sciences में यहाँ पर प्रकाशित करते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेकिन ध्यान दीजिएगा, पंचमढ़ी गुफा की खोज का जो सबसे अधिक इंपॉर्टेंट श्रेय दिया जाता है वो डी एच गार्डन को दिया जाता है। क्यों दिया जाता है इसके ऊपर भी ध्यान दीजिएगा।
जब ये पंचमढ़ी क्षेत्र को भारतीय फौज का कुछ समय के लिए आवास चुना गया था, अर्थात ये पंचमढ़ी का जो स्थान है वो भारतीय फौज का आवास गृह था, और ये जो डी एच गार्डन है वो भारतीय फौज के लेफ्टिनेंट कर्नल होते हैं। जब डी एच गार्डन इस पंचमढ़ी क्षेत्र में आते हैं तो इन्होंने इस क्षेत्र में फैली हुई गुफाओं और शैलाश्रयों का सर्वेक्षण करते हैं, और जब इन्होंने यहाँ के पुरातत्व को जब देखा तो एकाएक वो उसकी ओर ये आकर्षित होते हैं और इसके ऊपर इन्होंने गहन अध्ययन किया और इसके चारों तरफ फैली हुई जो गुहाएं थी उनका ये सर्वेक्षण करते हैं और इनका साथ देती हैं इनकी पत्नी और इनकी सहयोगी, और उन सहयोगियों से साथ मिलकर इन्होंने पंचमढ़ी क्षेत्र में फैले हुई तमाम गुहाओं और शैलाश्रयों के जो प्रागैतिहासिक चित्र थे उनको इन्होंने निकाला और इनका क्रमबद्ध पूर्ण रूप से जो विवरण प्रस्तुत करते हैं ये डी एच गार्डन ही करते हैं। और ये किस में करते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान दीजिएगा। 1936 ईस्वी में इन्होंने यहाँ से प्राप्त हुए जो भी साक्ष्य थे उनका लेख प्रकाशन करते हैं और उस लेख का जो नाम होता है वो the rock painting of Mahadev hills. अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप किया जाता है कि the rock painting of Mahadev hills किसकी है, तो वो आप लोग डी एच गार्डन को ध्यान दीजिएगा। और यही डी एच गार्डन है जो कि 1936 ईस्वी में इस लेख का प्रकाशन करते हैं और इसका प्रकाशन किस में होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। Indian, Indian art and letters, इसको नोट करिएगा। और इसी इंडियन आर्ट एंड लेटर्स के जो 10वीं प्रकाशन थी, इसकी 10वीं वॉल्यूम में ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इंडियन आर्ट एंड लेटर्स की 10वीं जो वॉल्यूम है उसका जो प्रकाशन होता है 1936 ईस्वी में होता है। और इसी 1936 ईस्वी में इसी 10वीं वॉल्यूम में डी एच गार्डन का जो लेख है the rock, the, the rock painting of महादेव हिल्स। ये जो क्या है, एक बहुत ही फेमस क्या है, लेख है, इसको याद रखिएगा। और इसी लेख का इसमें प्रकाशन होता है 10वीं वॉल्यूम में, और इस प्रकाशन का जो टाइम होता है 1936 होता है। इसलिए ये जो प्रकाशन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसमें हमारी भारतीय प्रागैतिहासिक शैल चित्रों के जो है क्रमबद्ध और विस्तृत विवरण प्रकाशित करते हैं डी एच गार्डन ने। और इसका जो अध्याय होता है वो हमारी भारतीय चित्रकला के इतिहास में ये जुड़ जाता है। इसलिए डी एच गार्डन को पंचमढ़ी क्षेत्र की गुहाओं और चित्रों की खोज का इम्पोर्टेंट श्रेय दिया जाता है और इसका ये बहुत ही पुख्ता एक सबूत आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया गया है। तो आप लोगों ने इसके ऊपर देख लिया। अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप किया जाता है कि पंचमढ़ी के गुहा और शैलाश्रयों के जो चित्र प्राप्त होते हैं वो किन पहाड़ियों पर प्राप्त होते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, वो पहाड़ी जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उस पहाड़ी को हम लोग कहते हैं महादेव पहाड़ी। इसको नोट करिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसी महादेव पहाड़ी जो है एक बहुत ही फेमस श्रृंखला है और इस महादेव पहाड़ी की श्रृंखलाओं में हमें तमाम प्रकार के गुहाएं मिली हैं और उन गुहाओं को आप लोग ध्यान दीजिएगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे यहाँ पर महादेव एक गुहा है, यहाँ से भी हमें शैलचित्र मिले हैं। दूसरी अगर हम लोग गुहा की बात करें तो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और गुहा है बाजार केव, इसको भी नोट करिएगा। अगली जो पॉइंट है उसको हम लोग कहते हैं इमली खो, यहाँ से हमें भी इंपॉर्टेंट साक्ष्य मिले हैं। दूसरी अगर पॉइंट पे बात किया जाए तो हमें और बनिया बेरी की गुफा से भी हमें चित्र प्राप्त होते हैं। इसके बाद अगर हम लोग बात करें मांटे रोजा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी हमें साक्ष्य मिले हैं। अगर बात करें हम लोग माड़ा देव से भी हमें शैलचित्र प्राप्त होते हैं। हमें नींबू भोज क्षेत्र से भी हमें शैलचित्रों के प्रमाण प्राप्त होते हैं। ये जितने भी आप लोगों को ये जो गुहाएं दी जा रही हैं, चाहे वो महादेव हो, बाजार केव हो, इमली खो हो, बनिया बेरी हो, मांटेरोजा हो, माड़ा देव हो, चाहे नींबू भोज हो, इन जितनी भी गुहा हैं, इन गुहाओं में हमें महत्वपूर्ण प्रागैतिहासिक शैलचित्र प्राप्त होते हैं और उन शैलचित्रों से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पुटअप होते हैं। और ये जितने भी गुहाएं हैं ये सभी पंचमढ़ी क्षेत्र अर्थात मध्य प्रदेश के अंतर्गत आती हैं। तो तमाम तरह से जो जी यूजीसी नेट का एग्ज़ाम होता है, इनको देकर उसके क्रम को मिलाने के लिए भी पुटअप किया जाता है। तो इन सभी साक्ष्यों को ध्यान दीजिएगा। अब हम लोग बारी-बारी से इन गुहाओं में प्राप्त होने वाले शैलचित्रों के ऊपर बात करेंगे। अगर हम लोग बात करें पहली पॉइंट के ऊपर, तो हम लोग देखेंगे कि महादेव का जो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो चित्र प्राप्त हुआ था वो कौन सा था। तो यहाँ से ध्यान दीजिएगा, जो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ से साक्ष्य मिलता है महादेव से, तो वो है जंगली सुअर। सुअर का हमें चित्र प्राप्त होता है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि जंगली सुअर का चित्र कहाँ से प्राप्त होता है, तो डायरेक्ट महादेव पूछ लेता है या तो पंचमढ़ी पूछ लेता है। तो ये इस पॉइंट को नोट करिएगा। दूसरा जो है हमारा बाजार केव है। बाजार केव को हम लोग दूसरे अन्य नामों से भी जानते हैं और इसका दूसरा जो नाम है इसको ध्यान दीजिएगा, इसको हम लोग लश्करिया खोह के भी नाम से जानते हैं। इसको नोट करिएगा। अक्सर कभी भी एग्जाम में चाहे लश्करिया खोह दे चाहे बाजार केव दे, तो इसको नोट करिएगा। और लश्करिया खोह या बाजार केव से जो सबसे इंपॉर्टेंट हमें चित्र प्राप्त होता है वो है विशाल काय बकरी का चित्र। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये चित्र, याद रखिएगा। एग्जाम में क्वेश्चन पुट अप करे कि विशाल काय बकरी का जो साक्ष्य है हमें कहाँ से प्राप्त होता है, तो वो बाजार केव या लश्करिया खोह से प्राप्त होता है। यहीं से हमें और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट मिलते हैं और वो है गर्दभ मुख देवता का चित्र प्राप्त होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट शैल चित्र हैं। यहीं से अर्थात बाजार केव से हमें इंपॉर्टेंट और भी चित्र प्राप्त होते हैं और वो क्या है, तो यहाँ से अश्वारोहियों के हमें चित्र प्राप्त होते हैं। यहीं से दोस्तों हमें जो योद्धाओं के भी चित्र प्राप्त होते हैं, योद्धाओं के भी हमें शैल चित्र प्राप्त होते हैं। तो इन सभी को नोट करिएगा। यहां से वाद्य वादन का भी चित्र हमें प्राप्त होता है। तो ये जो लश्करिया या बाजार केव हैं, ये तमाम इंपॉर्टेंट साक्ष्य जो हैं ये यहाँ से मिलते हैं, चाहे वो विशाल का बकरी का पूछ ले, चाहे गर्दभ मुख देवता का पूछ ले, या अश्वारोहियों के या योद्धाओं के जो चित्र हमें प्राप्त होते हैं वो बाजार केव से प्राप्त होते हैं। इसको नोट करिएगा। अगली जो हमारी गुहा होगी वो होगी इमली खोह, और इमली खोह से जो हमें शैल चित्र प्राप्त होते हैं उनके बारे में आप सभी लोग ध्यान दीजिएगा। इमली खोह से प्राप्त होने वाले प्रमुख चित्रों में जैसे ध्यान दीजिएगा, भैंसे का शिकार, ये बहुत ही मार्मिक चित्र निर्मित किया गया है इमली खोह में, जो कि अपना प्रमुख स्थान रखता है। यहीं से हमें जो अगली चित्र प्राप्त होती है वो है बैल। बैल के आखेट का दृश्य भी हमें यहीं से प्राप्त होता है। यहीं से इमली खोह से जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो अक्सर एग्जाम में ये क्वेश्चन पुटअप किया जाता है कि पंचमढ़ी का वह कौन सा ऐसा स्थान है जहां से पंचमढ़ी क्षेत्र की सभी शैलियों के चित्र प्राप्त होते हैं, तो वह यही इमली खोह है जो कि पंचमढ़ी की सभी शैलियों के चित्र हमें यहाँ पे दिखाई देते हैं। तो याद रखिएगा, सभी, सभी शैलियों के, शैलियों के चित्र हमें यहाँ पर दिखाई देते हैं, जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट करिएगा। जब भी एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप करे कि वह कौन सी पंचमढ़ी का क्षेत्र है जहां से पंचमढ़ी क्षेत्र की सभी शैलियों के चित्र प्राप्त होते हैं, तो वो आप लोगों का होगा इमली खोह। तो इमली खोह से हमें ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं। यहाँ पर जो भैंसे का शिकार है इसको बहुत ही मार्मिक ढंग से जिस रंग में निर्मित किया गया है वो है काला रंग। काला रंग में इस चित्र को निर्मित किया गया है। तो इन पॉइंटों को नोट करिएगा। अगली जो हमारी पॉइंट है वो है बनिया बेरी की गुहा, और यहाँ से प्राप्त होने वाले जो इम्पोर्टेंट साक्ष्य हैं इसको याद रखिएगा। यहाँ से हमें स्वास्तिक पूजा के दो साक्ष्य मिलते हैं, अर्थात स्वास्तिक पूजा के दो साक्ष्य अगर पुट अप करें तो यहीं से स्वास्तिक पूजा के अर्थात चिन्ह के जो हमें चित्र प्राप्त होते हैं ये बनिया गुहा से प्राप्त होते हैं।
अगली जो हमारी पॉइंट है वो है मांटे रोजा। और मांटे रोजा को इसलिए हिट किया जाता है कि यही वह गुहा है जहां से हमें मानव के दैनिक क्रियाकलापों के विकास का जो हमें शैल चित्र प्राप्त होता है वो इसी स्थान से प्राप्त होता है, अर्थात मांटे रोजा से प्राप्त होता है। और दैनिक क्रियाकलापों का जो घरेलू जीवन का या सामाजिक परिस्थितियों का जो हमें शैल चित्र है वो कौन सा चित्र है, तो शहद एकत्र करते मानवों का जो चित्र है वो यहीं से प्राप्त हुआ है। और गाय चराने का जो हमें चित्र प्राप्त होता है वो यही मांटे रोजा से प्राप्त होता है। तो ध्यान दीजिएगा, मांटे रोजा से प्राप्त होने वाले चित्रों में शहद एकत्र करते मनुष्य बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दूसरा जो है पशु चराते मानव, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये जो चित्र है इस बात का व्याख्या करते हैं कि ये जो चित्र हैं एक घरेलू और सामाजिक परिस्थिति का साक्ष्य देते हैं। तो इसलिए मांटेरोजा से प्राप्त होने वाले इन चित्रों को याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये पुटअप कर लिया जाता है अक्सर एग्जाम में कि शहद एकत्र करते मनुष्य का जो शैलाश्रय चित्र प्राप्त होता है वो किस गुफा में प्राप्त होता है, तो वो है मांटे रोजा की गुफा। अगली जो हमारी पॉइंट होगी वो होगी माड़ादेव। इसको हम लोग माड़ादेव से जो प्राप्त होने वाले जो चित्र हैं वो बहुत ही फेमस हैं, इसको ध्यान दीजिएगा। माड़ादेव से हमें जो चित्र प्राप्त होते हैं वो है शेर के शिकार का चित्र। यहीं से हमें एक बहुत ही फेमस चित्र प्राप्त होता है, वो है धनुर्धारी योद्धाओं के चित्र। हमें इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इन दोनों को नोट करिएगा। एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप करें कि शेर के शिकार का चित्र कहाँ से प्राप्त होता है या धनुर्धारी योद्धाओं के चित्र कहाँ से प्राप्त होते हैं, तो वो माड़ादेव से प्राप्त होते हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो अगली जो हमारी गुफा है वो है नींबू भोज, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और नींबू भोज से प्राप्त होने वाले जो शैल चित्र हैं उनमें से परिवार के मध्य तंतु जैसा एक वाद्य होता है, उसको बजाने का जो साक्ष्य प्राप्त होता है वो नींबू भोज से प्राप्त होता है। या इसी से हमें एक सितार जैसा वाद्य बजाता वादक का जो चित्र प्राप्त होता है वो नींबू भोज से प्राप्त होता है। तो ध्यान दीजिएगा कि पूछ लेगा तंतु वाद्य वादन का जो चित्र प्राप्त होता है वो कहाँ से प्राप्त होता है? तो नींबू भोज से प्राप्त होता है। या सितार वादन का चित्र कहाँ से प्राप्त होता है? तो नींबू भोज से प्राप्त होता है। ये सारी इंपॉर्टेंट साक्ष्य थे जो कि हमें पंचमढ़ी क्षेत्र की इन तमाम गुहाओं से हमें देखने को मिलते हैं। तो, तो दोस्तों इस प्रकार से हम लोगों ने पंचमढ़ी में फैली हुई जो भी गुहाएं थी, जो शैलाश्रय थे और शैलाश्रयों के अंदर जो भी चित्र थे उनको हम लोगों ने पंचमढ़ी क्षेत्र के अंतर्गत कवर कर लिया। मैं नहीं समझता हूँ कि इसके बाहर कुछ भी पूछने लायक है। आप लोगों को वही हीट मैं कराता हूँ और पूरी तरह से व्यवस्थित साक्ष्य मैं देता हूँ जहाँ से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। तो आप लोग इन सभी पॉइंटों को नोट करिएगा। और हमारी जो अगली पॉइंट होगी वो होगी सिंघनपुर, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसको आप लोग देखिए।